हाय गाइस, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। सो गाइस सामने ही दुर्गा पूजा आने वाला है और उस दुर्गा पूजा में जैसे विजयादशमी होता है ना, उस दिन यहाँ पे बंगाल में मिठाई या नमकी वगैरह खाया जाता है। तो ये नमकीन जो होता है या निमकी, इसको बंगाली में निमकी कहते हैं। तो ये हर घर में बनता है और खूब जैसे बहुत ही ईजी है ये बनाना, बहुत ही खाने में भी बहुत ही टेस्टी है, जैसे चाय के साथ भी बहुत अच्छा लगता है और मिठाई के साथ भी। सो गाइस देखिए यहाँ पे मैंने मैदा ले लिया है, एक कप मैदे से बहुत सारा निमकी बनेगा और इसमें मैंने डाल दिया है काला जीरा। तो इसको हम बंगाली लोग काला जीरा कहते हैं और थोड़ा सा डाल दिया है बेकिंग सोडा और थोड़ा सा नमक। सो गाइस ऐसे इसमें थोड़ा सा तेल डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। सो गाइस ये जो निमकी है ना, ये जैसे हर पूजा के टाइम पे ना हर घर पे बनता है और नॉर्मली भी जैसे चाय के साथ शाम को खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है, जैसे बहुत दिल खुश हो जाता है ऐसा निमकी अगर मिल जाए। सो गाइस ये बनाना तो बहुत ही इजी है, हर कोई बना सकते हैं। जैसे देखिए गाइस अच्छी तरीके से मैंने तेल के साथ मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना एक डो बना लिया है। देखिए ज़्यादा सख्त ना ज़्यादा नरम, एक मीडियम सा मैंने डो बनाया है। देखिए इससे दो रोटी बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो बॉल कर लिया, फिर उसके बाद रोटी बेल देंगे, दो रोटी बना के फिर निमकी बनाएंगे। ये बहुत ही इजी है गाइस। और त्योहार के मतलब जैसे त्यौहार का टाइम होता है ना, तो वैसे उस टाइम पे ये सब बना के हम लोग खाते हैं। हमारे यहाँ पे जैसे आने वाला है त्यौहार, तो उस टाइम पे ये मिठाई के साथ थोड़ा बहुत निमकी भी, जैसे थाली में मिठाई का थाली होता है ना, उस थाली में निमकी भी अगर हो जाए ना, एकदम दिल खुश हो जाए। तो गाइस निमकी तो ऐसे मार्केट में भी मिलता है, लेकिन घर का बना हुआ निमकी बहुत ही स्वादिष्ट होता है, बहुत ही टेस्टी होता है। सो गाइस देखिए तेल थोड़ा सा गर्म हो चुका है, उसी तेल में ना निमकी को तल लूँगी। तो यहाँ पे मीडियम टू लो फ्लेम में निमकी को धीरे धीरे तल लूँगी और ना ये निमकी एकदम जैसे थोड़ा सा अच्छी तरीके से इसको फ्राई कर लूँगी। और देखिए थोड़ा सा बन चुका है और मीडियम टू लो फ्लेम में इसको बनाने से ना इसका अंदर भी एकदम कुरकुरा रहता है। जैसे एक महीना स्टोर करके भी आप खा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसे एयर टाइट कंटेनर में आप लोग रख के भी खा सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। चाय के साथ जब खाते हो तब भी अच्छा लगेगा। तो ऐसे करके भी बना के स्टोर करके रख के भी हमेशा खा सकते हो, या पूजा के टाइम पे भी बना के मिठाई के साथ भी प्लेट में रख सकते हो। तो बहुत ही बहुत ही अच्छा लगता है। सो गाइज अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और यहाँ पे देखिए रेडी हो चुका है निमकी। हम बंगाली लोग इसे निमकी कहते हैं। तो अगर आप लोग कुछ बोलते तो वो भी हमें बताइए कि आप लोग इसे कौन से नाम पे जानते हो। तो निमकी तो हम बंगाली लोग बोलते हैं। तो गाइस देखिए धीरे धीरे जितना भी जैसे डालेंगे ना तेल में, ये एकदम जु-, जुड़ भी जाएगा ना, तो ये अलग भी हो जाएगा। तो इतना मतलब जैसे निमकी ऐसा ही होता है और जैसे खाने में भी बहुत ही, और मैं थोड़ा सा मतलब उसको ज़्यादा फ्राई कर रही हूँ और आप लोग अगर ज़्यादा ना फ्राई करना चाहे तो ऐसे भी थोड़ा सा वाइट भी रख सकते हो, लेकिन ज़्यादा फ्राई करने से ना जैसे एकदम कुरकुरा होता है निम निमकी और एक एक महीना भी स्टोर करके रखो एकदम कुरकुरा ही रहता है। तो गाइस देखिए मैंने ऐसा फ्राई किया है, देखिए, और मैं उठा लूँगी इसको। देखिए ऐसा करके, कोई कोई इतना भी ज़्यादा फ्राई किया हुआ निमकी नहीं पसंद करते, कोई कोई थोड़ा सा सफ़ेद वाला पसंद करते, तो जो लोग जैसा पसंद करते हैं उसके हिसाब से आप लोग फ्राई कीजिए। तो ये तो एकदम बहुत ही easy recipe है, ये कोई भी बना सकते हो, घर पे बना के कुछ भी खाना बहुत ही अच्छी बात है ना। तो बाहर में तो बहुत सब कुछ बिक जाता है, बहुत कुछ बिकता है बाहर में और पैसे से तो सब कुछ मिल जाता है, लेकिन घर का खाना और बाहर के खाने में तो फ़र्क कितना है आप लोगों को तो पता ही है। घर का खाना हेल्दी होता है, स्वादिष्ट होता है और बहुत प्यार से भी बनाया होता है, और बाहर का खाना आप लोगों को तो पता ही है। तो रेडी हो चुका है बहुत ही बढ़िया नीमकी। सो गाइस आज का वीडियो इतना ही, मिलते फिर अगले ब्लॉग में। बाय बाय गाइस, आप सब अच्छे से रहिए, खुश रहिए।